हेलो दोस्तों, नमस्कार, जोहार, स्वागत है मेरे YouTube channel Anmol Keshri पे। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि भाई आप लोगों को बहुत सारा कमेंट्स आ रहा था कि भाई Nano के ऊपर वीडियो बनाओ, Nano के ऊपर वीडियो बनाओ। तो मैंने सोचा चलो एक वीडियो आपको दे दूं और एक ऐसी वीडियो दूं जो कि आपके लाइफ के लिए भी बहुत ही यूजफुल हो और Nano से रिलेटेड वीडियोज ही हो। तो दोस्तों आ, मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि Nano अभी जो है इंडियन मार्केट से गायब हो चुका है, अभी Nano नहीं आ रही है। लेकिन Nano जो है अपने पूरे लाइफ में हमें बहुत कुछ सिखाती है, क्योंकि गाइस जब Nano शुरू हुई थी तो रतन Tata का एक सपना था कि घर घर Nano और Tata Nano. वो ये सोचते थे कि हर एक व्यक्ति जो मिडिल क्लास फैमिली का भी हो वो car यूज कर सके। यही सोच के उन्होंने Tata Nano का आविष्कार किया, जिसके जो गाड़ी शुरुआत के दिनों में बहुत ज्यादा रिस्पांस दी, मीडिया में इसका बहुत ज्यादा प्रचार हुआ कि भाई एक लाख में Nano आ रही है, एक लाख में Nano आ रही है, पूरे इंडिया के अंदर आग की तरह फैल गई खबर, चलो एक लाख में कोई गाड़ी भी आ रही है। लोगों के चेहरे में स्माइल थी, लोगों ने एडवांस बुकिंग देना शुरू कर दिया, बुकिंग करवाना शुरू कर दिया। लेकिन जो Nano है वो आगे जाके फ्लॉप हो जाएगी ये किसी ने उस वक्त नहीं सोचा था, लेकिन होने वाला था भाई, जो आज हमारे सामने रियलिटी है। दोस्तों Nano जो है बन के तैयार हुई और बन के जैसे ही तैयार हुई Nano ने सबसे पहला गलती कर दिया कि रेट में हाई कर दिया। कभी भी Nano एक लाख के ऊपर नहीं मिली, किसी को भी नहीं मिली। Nano जब भी आई एक लाख बीस हजार तीस हजार तक ही आई, एक लाख में कभी Nano नहीं बिकी। ये बात सरासर गलत है। जब Nano आई दोस्तों, Nano के प्रोडक्शन में थोड़ी लेट भी हो गई और प्लस गाड़ी की जो क्वालिटी है वो थोड़ी कमजोर भी थी, रद्दी भी थी। Nano ने जाके बाद में इसे इंक्रीज किया और सुधार किया। तो भाई जो ट्रस्ट था Nano के प्रति वो थोड़ा डाउन हो चुका था। मार्केट में अफवाहें फैलने लगी थी कि Nano में आग लग जा रही है और तरह तरह की अफवाहें फैलने लगी थी, जिसके कारण इसके जो प्रोडक्शन है वो धीरे धीरे लो होने लगा और लोग इस पे ट्रस्ट कम करने लगे। जब भी लोग गाड़ी लेते थे तो लोग उसे उन्हें चिढ़ाते थे और गरीब वाली फीलिंग देते थे। आपको ये जान के हंसी आएगी दोस्तों कि, कि हम लोगों की मेंटेलिटी के कारण इतनी प्यारी गाड़ी जो है फ्लॉप हो गई इंडिया के अंदर, और कहीं ना कहीं हमारा जो मेंटेलिटी है वही इसका जिम्मेदार है आज। क्योंकि दोस्तों हम क्या सोचते हैं कि हमारे पास एक car हो और एक अच्छा बेहतर car हो, मतलब हम car रखते हैं चलने के लिए नहीं, अपने औकात दिखाने के लिए, अपने शानो शौकत को दिखाने के लिए। और इंडिया के अंदर आप जितने भी लोग देखेंगे उसमें से हम, मुझे लगता है जहां तक सिक्सटी से सिक्सटी प्लस लोग जो हैं अपने हैसियत दिखाने के लिए car यूज करते हैं।
तो भाई जब Tata Nano घर में रहती थी तो लोग उसे गरीबी की नजर से देखते थे, बोलते थे कि एक लाख टकिया गाड़ी है, भले ही वो दो लाख में बंदा लाता था गाड़ी या ढाई लाख में लाता था, लेकिन उसे बोल दिया जाता था कि तूने एक लाख में खरीदा है, क्योंकि मार्केट में इसका प्रचार जो है एक लाख में फैल चुका था। अब भाई लोग जो लेते थे गाड़ी वे बेइज्जती वाली फीलिंग करते थे कि मैंने साला लगाया है तीन लाख रुपया, ढाई लाख रुपया, और बोला जाता है एक लाख रुपया में लाया है भाई तूने Nano. अब भैया गाड़ी जो है धीरे धीरे लोगों के शौक को कम करने लगी और लोग कम लेने लगे Tata Nano. अब धीरे धीरे जो है Nano को प्रोडक्शन बंद होने लगा, कम होने लगा, स्थिति इतनी खत्म हो गई कि Nano जो है आज के डेट में पूरा का पूरा फ्लॉप हो गया। तो भैया Nano के जो सफर रहा, पूरा का पूरा सफर रहा, उससे हमें बहुत कुछ जानकारी, बहुत शिक्षा मिलती है। क्योंकि दोस्तों अगर आप एक बिजनेस करने वाले हैं, अगर आप एक बिजनेसमैन हैं, तो इस चीज को बहुत ही भली भांति समझ सकते हैं कि इंडिया के अंदर कोई चीज का अगर रेट हम लो कर देते हैं, एकदम जीरो, एकदम कम कर देते हैं, तो भाई लोग उसे शक की नजर से देखने लगते हैं। अगर मार्केट के अंदर एक टमाटर आपको बीस रुपए किलो के भाव से मिल रहा है, वही टमाटर आपको आठ रुपए किलो के भाव से मिल रहा है, तो वो लोग आठ रुपए वाले टमाटर को शक की नजर से देखेंगे, बोलेंगे कि इसमें सड़ा गला कुछ होगा, जरूर कुछ मिलावट होगा। तो भाई यही हुआ Tata Nano के साथ। अगर आप एक बिजनेस करने करते हैं दोस्तों, तो भाई मैं आपको बता दूं, कोई भी बिजनेस हो या फिर आपका लाइफ भी हो, तो वो लाइफ भी एक बार आपका, अगर आपके लाइफ, पूरे लाइफ में अगर खुशी अगर आ गई है एक बार बहुत ही ज्यादा, तो भाई आप इससे ज्यादा खुश मत होइए और आप ये चीज को समझ के चलिए कि भाई मैं कभी ना कभी ये जो मेरे चेहरे पे स्माइल है वो कभी ना कभी डाउन होगा, या फिर मेरा जो बिजनेस है वो कभी ना कभी डाउन होगा। तो इस चीज को आपको प्रॉपर तरीके से बना के चलना है और इसके लिए आपको पहले जानकारी जुटाना है बहुत ही जरूरी है। अगर आप एक बिजनेस करने वाले हैं दोस्तों, अगर आप मेरे एज के हैं और आप, आप अगर बिजनेस करना चाहते हैं तो आपको जानकारी रखनी चाहिए उस बिजनेस के बारे में प्रॉपर तरीके से। अगर आप उस बिजनेस के बारे में प्रॉपर तरीके से जानकारी नहीं रखते हैं तो आपको आगे जाके घाटा हो सकता है। यही हुआ रतन Tata के साथ दोस्तों। उन्होंने सोचा एक लाख में दूंगा, लेकिन वे एक लाख वाली जो गाड़ी है वो प्रोवाइड नहीं करा सके। लोगों को जब प्रोवाइड नहीं करा सके तो लोगों का ट्रस्ट टूट गया। अगर आप एक बिजनेस करते हो और अगर आप ट्रस्ट नहीं बनाए रखते हो अपने कस्टमर के साथ, तो आपका भी बिजनेस एक ना एक दिन जरूर डगमगाएगा और ऐसा डगमगाएगा कि फिर वो दोबारा उठ नहीं सकेगा। तो दोस्तों अगर आप कोई भी बिजनेस कर रहे हो तो आप उसके अंत तक घुस के देखिए, आप उसके गहराई में जाके देखिए, ठीक है, उसके बाद ही आप बिजनेस कीजिए, नहीं तो भाई आपको बहुत ही घाटा होगा। मैं आपको बता रहा हूं, आप सोच रहे होंगे कि बहुत ही छोटा उम्र है तेरा और तू हमें भाषण दे रहा है, तो भाई मैं आपको बता दूं कि इस मैं भी एक बिजनेस कर चुका हूं।
लेकिन कहीं ना कहीं वो बिजनेस फ्लॉप हुआ। तो भाई मुझे बहुत ही उस बिजनेस से नॉलेज मिला मिला। अगर आपको कोई भी चीज अगर जिंदगी के अंदर अगर आप कोई भी चीज कर रहे हैं, अगर आपको सफलता नहीं मिलती है तो आपको एक जानकारी जरूर मिलेगी। ये चीज आप नोट करके रख लीजिएगा। और अगर वो आप जानकारी किसी के साथ शेयर करते हैं तो वो एक पक्का जानकारी होगा जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और Tata Nano से जो मैंने आपको कहानी बताई, वही कहानी आपको भी अपने जीवन पे अप्लाई करना है दोस्तों। कभी भी आप अगर ज्यादा खुशी हो या फिर अगर आपके पास अगर ज्यादा धन आ जाए तो ये मत समझिए कि मैं बहुत ज्यादा अमीर हो गया। अपना जो कर्म है वो करते रहिए भाई। आप जब अपना कर्म करते रहेंगे तो एक ना एक दिन आपको फल मिलेगा और आप कभी भी डगमगाएंगे नहीं, आप एकदम लेवल में बने रहेंगे। तो दोस्तों मेरे यही उद्देश्य था कि भाई आपको एक जानकारी दे दूं बिजनेस रिलेटेड। तो मैंने आपको Nano का भी जानकारी दिया और बिजनेस का भी जानकारी दी कि भाई आप अगर एक गाड़ी को देखें, उसके लाइफ स्ट्रगल को देखें कि भाई शुरू में वो थी हीरो और आज हो गई जीरो। तो भाई बिजनेस भी वही है और आपका लाइफ भी वही है, दोनों को आपको इसी तरह से समझना है। कभी भी वो हीरो बन सकता है, कभी वो वो जीरो बन सकता है। आपके लाइफ में कभी भी मुसीबत आ सकती है। तो आप अगर छोटी छोटी मुसीबतों से भागने का प्रयास करेंगे, अगर आप छोटी छोटी मुसीबतों में अपने आप को कोसेंगे, आप अपने आप को छोटा समझेंगे, तुच्छ समझेंगे, तो भाई आप अपने लाइफ में कुछ नहीं कर सकते हैं। तो भाई आज का वीडियो जो है यहीं पे मैं एंड करता हूँ। आशा है दोस्तों मैंने जो आपको बातें बताई वो आपको अच्छा लगा होगा और आप अपने लाइफ में इसे फॉलो करते हुए चलेंगे। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए यार, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। बताइए आपका कमेंट करके कि आप क्या चाहते हैं, आप किस तरह का वीडियो मेरे से चाहते हैं, मैं उसी तरह का वीडियोस आपको दूंगा। धन्यवाद दोस्तों पूरे वीडियो देखने के लिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। जय माता दी, वंदे मातरम, जय हिंद गाइस।